वेल्कम एट्रेंस पार्ट वन में हमने हंदी केसाइट्मन के सलोशन में कोशिन आणसर तक क्यूजन करें लिए था कोशिन नंबर फॉर से करना बाकी है जो है विलोम सब्ध लिखिये कोशिन आणसर तक सब्सक्राइब है आगे वीलोम ताब्स सब्चे से हम स्टार्ट करते हैं कि मतलко विरुद हरति लिखना है न है तो इसमेंा पहला नबर कोशिन है पहला स्वस्थ दूसरा है नियमित उसका होगा अनियमित पूर्व पश्षिम संकोष असंकोष बालक बुढ़ापा बालक का बुढ़ापा या फिर बुढ़ा ऐसा भी होगता है हलका भारी कठोर नर्म शुद्ध असुद्ध संध्या सबेर संतुलन और संतुलन संतुलन अगला कोश्षिन है कोश्षिन नमर 5 वाग के बनाई है हमें एक शब्द दिया गया है उससे हमें पूरा वाग के बनाना है नदी यहाँ पर आपको असाइन्मेंट में टीचर ने लिखके दिया है नदी लहरा के बहती है यहाँ पर नदी आ गया बीच में दूसरा है प्रतिक्षा तो प्रतिक्षा में मैं आपको जो सेंटेंस बो पिखना यहां पर अल्रेडी तीचरने लिखके दिया है पर यह भी चलेगा नीचे जो मैं आपको बोल रही हैं वह आप लिख सकते हैं बालको का सुनारा भविष सुनकी प्रतीक्शा कर रहा है यहां पर प्रतीक्शा यह यह हो सके तो नहीं लिखके इसे लिखना अगला खु कुछ वीर हैं अगला है भारती भारती लोग संस्कारी हैं इसके अलामा भीवाक्री प्रयोग करें तरीके से या किसी भी तरीके से अपने हिसाफ से बना सकते हैं जिसमें यी शब्द आएं समान आर्थी अगला कोशिन बस दिख से समान आर्थी सब लिखिए तो समान आर्थी मतलब जिसका समान आर्थ हो परियाईवाची लिखने हैं पर्तांत्रता मतलब गुलामी नदी मतलब शरिता निरंतर मतलब लगाता है राह मतलब रास्ता दीरगाईव मतलब लंबी आईव वन मतलब जंकल शताबदी मतलब सोवर्स मुखिया मतलब प्रधान question number 6 है 6 संधी विच्छेत कीज़े संधी विच्छेत मतलब दो शब्द है उसको अलग गलग करना है पहला है किटाड़ तो इसका संधी विच्छेत दोगा कीट धन अड़ क्या होगा कीटाड़ दूसरा है परियावरण तो परियावरण में आपको परियाधन आवरण लिखा है तो यहाँ परियाज जहाँ पर लिखा है महाँ पर हटा कि आप लिखना परि धन आवरण तीसरा है अत्यधिक तो यहाँ पे होगा अर्थी धन अधिक अत्ता हो जहना लिखा हम आपे आप करना अर्थी धन अधिक अगला है मनो बल तो यहाँ पे आप मनो धन बल लिखा है तो लिखना मना धन बल अगला है विद्यार्थी तो आप करना विद्या धन आर्थी लिखा है तो अर्थी करना विद्या धन अर्थी जो विद्या के लिए विद्या पाना चाहे उसको विद्या आर्थी आगे का आप दोनों कैंसर करते हैं यह 5 is enough सब्सक्राइब करें अग्या नेच्ट गजेन आपको ये पत्र और निबंद्रव लेखन हैं कि अगरा को और kuršy नोमर फाइब में पत्र लेक अवकास हैं हुआ है तो कैसे लिगत है जिफ कि अवचारिक पत्र में ऐइगा तौस्ट पत्र कैसे लिखते के प्रिफार जो भी लिखना ए उसके बाला को सबस्क्राइधा है तो उसके बारे में लिखेंगे विशय में उसके बाद नीचे content लिखेंगे लास्ट में अपना नाम रोल नंबर यह पत्र लेखन तो आप हमेशा से जैसे लिखते आ रहे हैं वही है अगला है नीबंद नीबंद हमें दिवाली के बारे में या फिर इंटरनेट के बारे में किसी एक विशय पर हम नीबंद लिख सकते हैं तो यह आप अपने से कर सकते हैं आसानी के साथ आपको सब assignment पूरा स कोर कर सकें अच्छे से पढ़ाई करें अल्डविस थैंक यू